हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है। Time And Work का दूसरा सेट चल रहा है जिसमें सवाल नंबर पंद्रह तक पिछले क्लास में कंप्लीट कर चुके हैं। आज के क्लास में सवाल नंबर छः से शुरू करेंगे। आज के क्लास में एक स्पेशल टाइप का ही सवाल है और उसका कॉन्सेप्ट यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है। तो सवाल में रहेगा कि ए और बी एक काम को एक निश्चित समय में करता है, मान लेते हैं हम लोग एक्स दिन में करता है, और ए उसी काम को एक्स प्लस एम दिन में करता है, यानी ए को ये एम दिन एक्स्ट्रा लग रहा है। उसी तरह बी को एक्स से एन दिन एक्स्ट्रा लग रहा है, ठीक है। तो एक्स का मान क्या होगा, यानी ए और बी मिलकर उस काम को कितने दिन में पूरा करते हैं, तो ये जो एक्स का मान होगा root under M into N से निकालेंगे, ठीक है। तो इस पर आधारित सवाल हम लोग शुरू करते हैं, देखते हैं पहला सवाल। करा जितने समय में ए और बी मिलकर किसी कार्य को करते हैं, ए और बी अलग अलग उसी कार्य को करने में क्रमशः नौ दिन और चार दिन अधिक समय लेते हैं। ए और बी उस कार्य को कितने दिन में पूरा करते हैं, ठीक है। सवाल में कहने का मतलब वही है कि ए और बी मान लेते हैं हम लोग एक्स दिन में करते हैं, ठीक है, एक्स दिन, इन दोनों को एक्स दिन लगता है। तो ये जब अलग अलग कार्य करते हैं, ए अलग बी अलग, तो ए को नौ दिन एक्स्ट्रा लग जाते हैं, यानी ए को कितना लग जाते हैं, एक्स प्लस नौ दिन। उसी तरह बी को कितना लग जाते हैं, एक्स प्लस चार दिन, यानी चार दिन इसको एक्स्ट्रा लगता है, ठीक है। तो यहाँ पर ए और बी उस कार्य को कितने दिन में पूरा करते हैं, यानी ए और बी कितने दिन में पूरा करते हैं, एक्स दिन में। तो एक्स का वैल्यू हम लोग निकालेंगे, तो एक्स का वैल्यू क्या होता है, हम लोग ने अभी देखा है कॉन्सेप्ट, रूट अंडर ये जो एक्स्ट्रा दिन लग रहा है ए और बी को, इसको गुना करके इसका वर्गमूल लेंगे। तो यहाँ पर ए को लग रहा है नौ दिन, गुना करेंगे, बी को लग रहा है चार दिन, चार से गुना करेंगे, नौ चौके छत्तीस हो रहा है, छत्तीस का वर्गमूल कितना होता है, छः, यानी ए और बी जब साथ में काम करेंगे तो उसको कितने दिन लगेंगे, छः दिन। ऑप्शन नंबर बी हमारा सही आंसर होगा, ठीक है। अगला सवाल देखते हैं। करा ए और बी एक साथ कार्य करते हुए कार्य को डी दिनों में पूरा कर सकते हैं, ठीक है। ए प्लस बी काम करते हैं तो इनको डी दिन लगता है। अकेले कार्य करते हुए ए को उसी कार्य को पूरा करने में डी प्लस आठ दिन लगते हैं। ए को कितने लग जाते हैं, डी प्लस आठ दिन, और बी को कितने लग जाते हैं, डी प्लस अठारह दिन, ठीक है। देखिए ए और बी डी दिन में करते हैं, ए को कितना एक्स्ट्रा लग रहा है, आठ लग रहा है, बी को कितना एक्स्ट्रा लग रहा है, अठारह लग रहा है। डी तो है ही तीनों में कॉमन, तो हम लोग डी का वैल्यू निकालेंगे, क्या आ जाएगा, आठ और अठारह को गुना करके इसका वर्गमूल लेंगे। अठारह अट्ठा एक सौ चौवालीस होता है, एक सौ चौवालीस का वर्गमूल कितना हो जाएगा, बारह, ठीक है। यानी जब ए और बी साथ साथ काम करेंगे तो काम कितने दिन में पूरा होगा, बारह दिन में। अब यह कह रहा है कि ए चार दिनों के लिए काम करता है, ए कितने दिनों के लिए काम करता है, चार दिनों के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग पहले ए को देखेंगे कितना समय लग रहा है। देखिए ए को लग रहा है डी प्लस आठ, डी का मान कितना निकला है बारह, यानी बारह प्लस आठ कितना हो जाएगा बीस दिन। ए को लग रहा है टोटल बीस दिन करने में। उसी तरह बी को कितना लग रहा है डी प्लस अठारह, डी का मान कितना है बारह, बारह प्लस अठारह कितना हो जाएगा तीस। अब इन दोनों का एफिशिएंसी निकालते हैं, तीस और बीस का एलसीएम कितना हो जाएगा साठ, ठीक है। बीस से तीस को डिवाइड करेंगे तीन आएगा, तीस से बीस को डिवाइड करेंगे दो आएगा, यानी ए का एफिशिएंसी तीन आया है, बी का कितना आया है दो आया है। देखिए यहाँ पर ए चार दिनों के लिए काम करता है तो चार दिन में ए कितना काम कर लेगा, ए का एफिशिएंसी तीन है, तीन के हिसाब से चार दिन में कितना काम करेगा बारह काम, टोटल काम है हमारा साठ, ठीक है। साठ में बारह काम एक कर चुका है, कितना बचा है अड़तालीस काम अभी बचा हुआ, यानी अड़तालीस यूनिट काम बचा हुआ है। शेष कार्य अकेले बी द्वारा पूरा किया जाता है तो कितने दिन लगेंगे। देखिए बी का एफिशिएंसी कितना है दो है, दो के हिसाब से अड़तालीस यूनिट काम करने के लिए कितना समय लगेगा, दो से इसको डिवाइड करेंगे कितना आ जाएगा चौबीस, यानी बी को कुल चौबीस दिन लगेंगे शेष काम को पूरा करने में, ठीक है। अगला सवाल देखते हैं। अजय और विजय मिलकर एक कार्य को एक निश्चित समय में पूरा करते हैं। अजय को उस कार्य को करने में अजय और विजय द्वारा एक साथ करने में लिए गए समय से पच्चीस दिन ज़्यादा लगते हैं। देखिए मान लेते हैं अजय को ए लिखते हैं, विजय को बी लिखते हैं, यानी अजय और विजय मिला के इसको एक्स दिन में पूरा करते हैं। तो यहाँ पर अजय को कितना एक्स्ट्रा लग रहा है पच्चीस दिन एक्स्ट्रा लग रहा है, यानी ए को एक्स प्लस पच्चीस दिन लग रहा है। वी को कितना लगेगा यानी विजय को, देखिए जबकि विजय को उसी कार्य को करने में अजय द्वारा लिए गए समय से ग्यारह दिन एक्स्ट्रा लगता है। देखिए दोनों द्वारा लिए गए समय से यहाँ नहीं कह रहा है, यहाँ पर कह रहा है अजय द्वारा लिए गए समय से ग्यारह दिन अधिक लगते हैं। देखिए अजय कितना समय ले रहा है एक्स प्लस पच्चीस, और इससे भी ग्यारह ज़्यादा ले रहा है ये विजय, तो ये विजय का समय आ गया, कितना आ जाएगा ये एक्स प्लस ग्यारह और पच्चीस छत्तीस होता है। देखिए एक्स तो है इस सब में, एक्स तो रहना ही है। अब एक्स्ट्रा कितना दिन लग रहा है ए को, यानी अजय को पच्चीस दिन एक्स्ट्रा लग रहा है, जबकि विजय को कितना लग रहा है छत्तीस दिन। तो यहाँ से एक्स का मान हम लोग निकाल सकते हैं, रूट अंडर पच्चीस गुना छत्तीस, पच्चीस का पाँच आ जाएगा, छत्तीस का छः आएगा, यानी कुल कितना हो गया तीस। यानी अजय और विजय मिला के इस काम को कितने दिन में करेंगे तीस दिन में। पूछ के आराम से विजय उस कार्य को करने में कुल कितने दिन लेंगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर विजय द्वारा उस काम को करने में कितने दिन पूछ रहा है, तो ये विजय का कितना है एक्स प्लस छत्तीस, एक्स का वैल्यू कितना आया है तीस, तो यहाँ पर रख देंगे तीस प्लस तीस प्लस छत्तीस, तो ये दोनों का ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा ये छियासठ दिन। सिर्फ विजय अगर काम करेंगे तो उसको कितने दिन लगेंगे छियासठ दिन, ठीक है। तो ये लास्ट सवाल था, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।